सो हाय दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य राज और आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो के अंदर। दोस्तों, क्या आपको पता है आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के अंदर जो गूगल PLAYSTORE होता है उसको दोस्तों आप बहुत ही ज़्यादा ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। अब उसको इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि जितने भी मोबाइल के ऐप्स होते हैं या फिर मोबाइल के जितने भी गेम्स होते हैं दोस्तों, वो सभी आप उसमें अच्छी तरीके से प्ले कर पाओगे, वो भी अपने कीबोर्ड एंड माउस की मदद से। दोस्तों चलिए हम बढ़ते हैं यहाँ पे कंप्यूटर के स्क्रीन की तरफ और यहाँ पे हम जानते हैं कि किस तरह से आप अपना जो PLAYSTORE है इसमें आप इंस्टॉल करोगे। तो वैसे जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अभी मेरा जो लैपटॉप का स्क्रीन है वो आपको यहाँ पे दिख ही रहा होगा। तो सबसे पहले दोस्तों जो भी ब्राउज़र आप यहाँ पे यूज़ करते हो उसको दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली कर लेना है ओपन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार पे टाइप करना है ब्लू स्टैक्स, ठीक है। दोस्तों ब्लू स्टैक्स जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया है। अब इसको जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करोगे, ये वाला वेबसाइट है दोस्तों जहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है ब्लू स्टैक्स और इसका लोगो भी है यहाँ पे। दोस्तों इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपके सामने आ जाएगा एक डाउनलोड का बटन, ठीक है। अब इसके अंदर भी दोस्तों यहाँ पे कुछ सेटिंग्स करने होते हैं, वो कैसे करने हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगा। और जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमारा जो ब्लू स्टैक्स है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है ताकि दोस्तों इसका जो फुल वर्जन है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाए, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे आपको येस के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चेकिंग सिस्टम इन्फो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे मेरे में अपडेट लिखा हुआ आ रहा है, आप में दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ आएगा, ठीक है। जब आप पहली बार यहाँ पे इंस्टॉल करोगे तब दोस्तों यहाँ पे आपके सामने इंस्टॉल का बटन आ जाएगा। और ये करीब दोस्तों दो, दो जी बी के आसपास दोस्तों ये सॉफ्टवेयर है, इसको आपको अपने लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जितने भी यहाँ पे दोस्तों मोबाइल के लिए गेम्स वगैरह बनते हैं उन सभी को आप खेल पाओगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको एक छोटा सा सेटिंग करना होगा, ठीक है। अब वो सेटिंग क्या है वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। जब तक के लिए दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। और जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये हमारा जो ब्लू स्टैक्स है वहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। और एक चीज़ दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि यह है कि जो भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं, जो लोग जिनको आपने देखा होगा दोस्तों फ्री फायर या फिर पबजी या फिर कोई भी गेम यहाँ पे अपने कंप्यूटर में खेल के लाइव स्ट्रीम करते हैं दोस्तों, वो सभी लोग इसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं जिस, जिसका नाम है ब्लू स्टैक्स। ब्लू स्टैक्स दोस्तों बेसिकली करता क्या है कि आपके पूरे कंप्यूटर के अंदर एक मोबाइल को इंस्टॉल टाइप का कर देगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप हर एक चीज़ कर पाओगे जो भी आप अपने मोबाइल फ़ोन में करते हो, ठीक है। अब यहाँ पे फटाफट से मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसीजर बता दूंगा। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरा जो ब्लू स्टैक्स है गाइस वो यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एक लॉन्च का ऑप्शन आ जाएगा जिसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों आप अपना ब्लू स्टैक्स जो है उसको आप ओपन तो कर सकते हो, लेकिन काफ़ी सारे लोग को यहाँ पे होता क्या है ना कि एक एरर देखने को मिल जाता है जहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ आता है दोस्तों कि वहाँ पे ब्लू स्टैक्स उनका जो है सिंपली ओपन नहीं होता है, ठीक है। अब ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, हम लोग दोस्तों सिंपली करते क्या है ना कि हमारा जो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ब्लू स्टैक्स का आइकन बना हुआ आ गया है, हम इस पर सिंपली डबल टैप करके यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, या फिर दोस्तों इसके ऊपर एक बार क्लिक करके यहाँ पे हम राइट क्लिक करके यहाँ पे ओपन का जो बटन आता है दोस्तों उसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे हम इसके ऊपर क्लिक करके हम यहाँ पे ओपन करते हैं, ठीक है।
लेकिन काफ़ी सारे लोगों का दोस्तों ये चीज़ ओपन नहीं होता है, ठीक है। अब इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या करना होता है कि आपको सिंपली जब भी आप अपने जो ब्लूस्टैक्स है उसको आप ओपन करो तो दोस्तों मेक श्योर कर लेना कि उसके ऊपर आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेकेंड वाला जो ऑप्शन देखने को मिल जाता है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करोगे आपको दोस्तों कुछ इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और इसको दोस्तों यहाँ पे आपको कट कर देना है। इसको कट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि हमें सिंपली ऐप के प्लेयर के अंदर जाना होता है सबसे पहले, ठीक है। दोस्तों सिंपली यहाँ पे मैं ऐप प्लेयर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो ये ऐप प्लेयर है ये यहाँ पे चालू हो जाएगा और इस बैकग्राउंड वाली चीज़ को दोस्तों आप यहाँ पे बंद कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारा जो ऐप प्लेयर है ब्लूस्टैक्स का वो यहाँ पे चालू हो रहा है। तब तक के लिए दोस्तों आप ये जो पीछे वाला चीज़ है इसको आप बंद कर सकते हो, क्योंकि अब उसका यूज़ हमें नहीं पड़ेगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारा जो ऐप प्लेयर है वो यहाँ पे चालू हो रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको हम चालू हो जाने देते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या सेटिंग्स आपको इसके अंदर करने होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और ओपन करते ही दोस्तों सबसे पहले आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सिस्टम ऐप्स के अंदर चले जाते हो आपको यहाँ पे सेटिंग्स वगैरह, कैमरा वगैरह, यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र और ये है दोस्तों हमारा फाइल मैनेजर और ये रहा दोस्तों हमारा PLAYSTORE, ठीक है। और यहाँ पे करना क्या है कि आपको कभी भी ऐप सेंटर के अंदर जाके अपने जो ऐप्स है उसको आपको डाउनलोड नहीं करना है, बल्कि दोस्तों यहाँ पे आपको आ जाना है PLAYSTORE के अंदर और PLAYSTORE के अंदर जो भी आप यहाँ पे इंस्टॉल करना चाहो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। ऐप, गेम जो भी आप यहाँ पे फ्री फायर वगैरह इंस्टॉल करना चाहो वो आप इससे कर सकते हो। तो इसको अभी फ़िलहाल के लिए दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ये हमारे मोबाइल के तीनों बटन है जो कि हमारे मोबाइल फ़ोन में होते हैं। दोस्तों आपको करना क्या है कि इस सेटिंग्स वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे इस सेटिंग्स वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हो, ये जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स है जिनको कि आपको चेंज कर लेना है। सबसे पहले दोस्तों ये जो फ्रेम रेट होता है इसको आपको बिल्कुल फुल कर देना है, ठीक है, जितना हो सके उतना फुल कर देना है। और यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड दोस्तों यहाँ पे आप चाहो तो बैलेंस पे रख सकते हो या फिर हाई परफॉर्मेंस अगर आपका लैपटॉप पावरफुल है तो, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपको मेमोरी एलोकेशन आपको देखने को मिल जाता है। तो जितना भी दोस्तों यहाँ पे आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर रैम होता है उसका हाफ दोस्तों आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है। और हाफ सेलेक्ट करने के बाद ये जो सीपीयू एलोकेशन है यहाँ पे जितने भी आपके सीपीयू कोर्स होते हैं दोस्तों वो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इतना सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है सिंपली डिस्प्ले के अंदर। अब जैसे ही आप यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर आ जाते हो तो दोस्तों जितना भी आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप का रेजोल्यूशन है उतना ही सेलेक्ट करना है, उससे ज़्यादा नहीं सेलेक्ट करना है। क्योंकि दोस्तों उससे ज़्यादा अगर यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे होगा क्या कि आपके जो ऐप्स वगैरह है और ये सेटिंग्स वगैरह जो टेक्स्ट वगैरह है ये आपको काफ़ी ज़्यादा छोटा देखने को मिलेगा। उसके लिए दोस्तों अगर आपका कोई लैपटॉप 720p रेजोल्यूशन वाला है तो आपको 720p सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों मेरा जो लैपटॉप है वो 1080p वाला है तो मैंने यहाँ पे 1080p सेलेक्ट करके रखा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ पे सिंपली आ जाना है ग्राफिक्स के अंदर और यहाँ पे ग्राफिक्स रेंडर दोस्तों यहाँ पे आप इसको डिफॉल्ट छोड़ सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों जो टेक्सचर है इसको दोस्तों सॉफ्टवेयर से हटा के आपको हार्डवेयर कर देना है। और अगर आपके लैपटॉप में यहाँ पे डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड है दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पे आपको इसको इनेबल कर देना है, ठीक है। अब इसको इनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स और भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि डिवाइस का यहाँ पे आप अपना जो स्पीकर, माइक्रोफोन, कैमरा वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको सीधा आ जाना है यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर, और फ़ोन के अंदर दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे दोस्तों बाय डिफॉल्ट ये किसी छोटे फ़ोन पे सिलेक्टेड होगा। दोस्तों अगर आप हैवी गेम्स खेलना चाहो तो दोस्तों यहाँ पे आपको किसी बड़े फ़ोन के ऊपर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब इतना करने के बाद आपको सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देना है और इसको कट कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने गेम्स के अंदर कंट्रोल वगैरह चेंज करना चाहो तो दोस्तों सिंपली इस कीबोर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हो कंट्रोल एडिटर आपको देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे आप कंट्रोल चेंज कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको कंट्रोल्स जो है अगर आप कोई भी गेम वगैरह ओपन करोगे तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी को पता चलिया होगा कि किस तरह से आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर PLAYSTORE इंस्टॉल कर सकते हो और इन सभी गेम्स और ऐप्स को आप एक्सेस कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।